इमली के पास बहद सुलेमसराय थाना धूमनगंज के अंतर्गत की घटना है। इसमें उमेश पाल का अभियुक्त गणों द्वारा अपहरण किया गया था और न्यायालय में अपने पक्ष में बयान देने के लिए ही अपहरण किया गया था। उसे मारा पीटा गया, प्रताड़ित किया गया। इस मामले में कुल 11 मुलजिमान थे, जिनमें से एक अभियुक्त अंसार बाबा जो नामजद अभियुक्त था, उसकी मृत्यु हो चुकी है। इस मामले में इस समय वर्तमान में Atique Ahmed, अशरफ उर्फ खालिद अजीम, फरहान खान सौलत हनीफ, दिनेश पासी, आबिद इसरार, एजाज अख्तर, जावेद आदि कुल 10 अभियुक्त गणों का मामला विचाराधीन है। अभियोजन द्वारा कुल 8 गवाहान अभियोजन के पक्ष में प्रस्तुत किए गए हैं। अभियोजन पक्ष ने अपना पक्ष बड़ा ही मजबूती से रखा है और इसमें माननीय न्यायालय द्वारा अभियोजन पक्ष के जो गवाह हैं वह अन्य साक्ष्य के आधार पर ही आज निर्णय सुनाया जाएगा। मेरा सिर्फ ये कहना है कि every person is equal in the eye of law, law is supreme.
ज़्यादा कितने साल की सजा क्या आ सकती है?
देखिए, सजा के प्रश्न पर जो ये प्रश्न कर रहे हैं ये बिल्कुल ही गलत है, क्योंकि सजा होगा क्या होगा यह माननीय न्यायालय पर ही निर्भर है, क्योंकि मैं केवल अभियोजन हूँ और अपना पक्ष ही मजबूती से रख सकता हूँ। लेकिन, लेकिन इसमें जो धारा लगी है, धारा एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस, एक सौ उनचास, तीन सौ तेईस, पाँच सौ चार, पाँच सौ छः, तीन सौ इकतालीस, तीन सौ बयालीस, तीन सौ चौंसठ, एक सौ बीस बी व seven criminal law amendment act के तहत ही अभियुक्त गणों पर आरोप माननीय न्यायालय द्वारा विरचित किया गया है।
कितने बजे तक
इसमें जो धारा तीन सौ चौंसठ है वह गंभीर धारा है और तीन सौ चौंसठ ए में आजीवन कारावास व मृत्युदंड तक की सजा का प्राविधान है, लेकिन अभी कुछ कह पाना मुश्किल है। आफ्टर जजमेंट ही यह क्लियर होगा कि क्या होगा।
कितने बजे तक जजमेंट आ सकता है?
ये जजमेंट सुबह भी आ सकता है और दूसरे टाइम भी आ सकता है। ये माननीय न्यायालय पर है, वो सुविधा अनुसार जैसा भी वो देखेंगे, क्योंकि इसमें धारा तीन सौ तिरपन सीआरपीसी में सभी अभियुक्तों का न्यायालय के समक्ष होना अति आवश्यक है और अगर मुलजिम जेल में है तो धारा तीन सौ तिरपन पाँच के अंतर्गत भी उसकी भी उपस्थिति अति आवश्यक है।
अच्छा कस्टडी लेने की भी बात हो रही है क्या ऐसा कुछ आज होगा? कस्टडी लिया कस्टडी में लिया जाएगा?
ये ये कस्टडी की बातें जो कुछ भी है इसके बारे में मैं कुछ भी नहीं बता सकूँ। गुलाब चंद्र गिलहरी, जिला शासकीय अधिवक्ता फौजदारी प्रयागराज।